अगर आपके बच्चे हैं, तो आपको बस यही करना है, कि एक प्यार भारा, मददकार और उर्जा भारा महौल बनाएं। यह मानना जरूरी नहीं है, कि एक बच्चा जो नया जीवन है, वो मूल रूप से बुरा है, और आपको उसे कई नैतिकताएं, मूल यह, विचार और विचार धानाएं से खानी होंगी। वैसे एक बच्चा चाहे वो लड़का हो या लड़की, हमें बस यह समझना होगा कि वो सवभाविक रूप से खुश और खुशाल है, पर उसकी खुद को बचाने की प्रविर्टी मस्बूत है, और वो निश्चित तरीकों सिस्तितियों का जवाब देता है। एक सबसे महत्वपूर्ण चीज जो हर माता पिता को करनी चाहिए, वो ये है कि जब तक आपका बच्चा ठारा वर्ष का नहीं हो जाता, तब तक आपको ये पक्का करना चाहिए कि अपने घर के माहौल में, उसे ये कभी न दिखें, कि डर क्या है, चिंता क्या है, गुस्स फिर आपको ये गारंटी होगी कि वे बहुत अच्छे से बड़े होंगे, वैसे तो बाहरी असर पढ़ने की संभावना हमेशा रहती है, पर अगर आप घर में बहुत ही सुखद और सुन्दर माहौल बनाए रखते हैं, तो आप देखेंगे कि बच्चे पर सबसे बड़ा असर इसका होगा, बाहर अगर उन पर कोई बुरा प्रभाव पढ़ता है, तो वे जान जाएंगे कि उसे दूर कैसे करना है, अगर घर का माहौल बहुत सुखद और सुन्दर हो तो, आपको अपने बच्चे के साथ बस यही करना है, ये पक्का करें कि आप एक अद्भुत जीवन होने की लगातार मिसाल दें, तो अगर आपके बच्चे हैं, तो सबसे जरूरी बात यह है कि आपको खुद पर काम करना होगा, शिक्षा एक ऐसा साधन होना चाहिए, जिससे इंसानी बोध और जेतना बढ़े, एक बड़ी मशीन के हिस्से बनाने का साधन नहीं होन चाहिए, क्या हम अदभुत मनिश्य पैदा करने में रूची रखते हैं, या हम उन्हें इस आर्थिक इंजन में फिट करना चाहते हैं, जिसे हमने बनाया है, जो पूरी धर्ती को तबहा कर रहा है, हम अपने आर्थिक इंजन को जितनी तेजी से चलाते हैं, विनाश उतना नहीं जादा होता है यह हम सभी जानते हैं हमारा आर्थिक इंजन एक ऐसा इंजन है जिसका एक्सलरेटर हम सभी ने पूरा दबा रखा है पर स्टेरिंग वील कोई नहीं सभादा रहा है हमें अपने बच्चों को ऐसी गाड़ी के पहियों के नीचे नहीं डालना चाहिए जो देखने के तरीके पर फिर विचार करने का शिक्षा को निश्चित रूप से हमें उचे बूध और जादा जागरुक जीवन की ओर ले जाना चाहिए और सबसे बढ़कर शिक्षा ऐसी होनी चाहिए कि हर इंसान के अंदर से इंसानियत उमड़ पड़े जब आप में इंसान पाने से कोई नहीं रोक सकता अगर आप ऐसी मिसाल पेश करें कि वे भी आपके जैसा बनना चाहें फिर आपको जादा परवरिश नहीं करनी पड़ेगी बच्चे ध्यान देकर और भागिदारी से सीखते हैं ना कि पढ़ाई लिखाई और फिलोसफी से जो शायद आप सिखा रहे हैं कृप्या ऐसी मिसाल काहिम करें वैसे इंसान बने जैसा आप अपने बच्चों को बनाना चाहते हैं उसके बाद आपको जादा कुछ नहीं करना पड़ेगा किसी तरहे उनके मन में आप सूपर स्टार बन जाएं फिर आपको ये चिंता नहीं करनी पड़ेगी कि वे कहा जाएंगे क्या करेंगे क्योंकि वे आपके जैसा बनना चाहेंगे आपको बस यही करना है खुद को ऐसा बनाएं कि बच्चे भी आप जैसा बनना चाहें एक जरूरी चीज जो आप अपने बच्चों के लिए कर सकते हैं वो है उन्हें कुछ समय के लिए प्रकरती में लेके जाना जो आप घर पर नहीं पढ़ा सकते जो स्कूल, शिक्षक और माता-पिता नहीं कर सकते वो प्रकरती कर सकती है ये बच्चों को कई आदतों से दूर रखने का सबसे आसान तरीका है क्योंकि बच्चों को लट लगने का डर हर परिवार को सताता है और इस सबसे बढ़कर बच्चों में अपने आप ही अनुशासन का भाव समा जाएगा जब बच्चे बाहर प्रकरती में जाएंगे क्योंकि वहाँ क्या कारगर है और क्या नहीं है ये साफ नजर आ जाता है सभी माता पिता आप में से वे लोग जो अपनी तुलना में आने वाली एक बहतर पीड़ी तयार करना चाहते हैं अगर आप उसके लिए समर्पित हैं तो आपको कुछ समय निकालना होगा तकि आप अपने बच्चों को जंगलों, पहाडों, नदियों समुद्र में ले जाएं जो भी उपलब्ध है अगर आप सोचते हैं कि आप ऐसे इंसान है जो लंबी छुटियों पर नहीं जा सकते तो कोई फर्क नहीं पड़ता बस अपने शहर के आसपास अगर आप कहीं जाएंगे तो एक छोटी सी पहाडी को चट्टाने मिल जाएंगी होने क्रॉस कंट्री ट्रेक करवाएं, आपके शारीरिक स्वास थे, मानसिक स्वास थे और सबसे बढ़कर बच्चे के संपूर्ण विकास के लिए बहुत जादा जरूरी है करे दयर जर यदए विकास के स्वास थे, मानसिक स्वास थे बहुत जरूधा सकते जरूर्ण जरूरी है